लगभग दो बज के चालीस मिनट हो रहे हैं दोस्तों, और LaxmiOrganics जिसके ऊपर मैं वीडियो आपके साथ लेके आया हूं दोस्तों, वो साढ़े आठ परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी दिखा रहा है। और आज का टॉपिक मेरा LaxmiOrganics बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि कुछ और स्टॉक था जिसके बारे में बात करने वाला था। लेकिन जो तेज़ी आज LaxmiOrganics में है ये बहुत समय से ड्यू थी दोस्तों। और अगर आप पिछले, मेरे पिछले कुछ वीडियोस देखेंगे, मैंने केमिकल स्टॉक्स के ऊपर लगातार वीडियोस बनाए थे, क्योंकि एक साफ साफ आप कह सकते हैं तेज़ी की जो कि सिनेरियोज हैं वो बन रहे थे। और आज LaxmiOrganics ने भी 8% से ज़्यादा की तेज़ी दिखाई। क्यों ये तेज़ी हो रही है, प्लस पूरा का पूरा केमिकल सेक्टर क्यों इतना ज़्यादा बुलिशनेस दिखा रहा है और इसके पीछे का मेन फंडामेंटल रीज़न क्या है। देखिए, सेल्स हो गए, मार्जिन्स हो गए, ये तमाम चीज़ें अलग है दोस्तों, लेकिन ऐसी क्या चीज़ है जो स्टॉक्स को भगा रही है और स्पेसिफिकली LaxmiOrganics जो ये तेज़ी दिखाया है ये कहाँ तक दिखा सकता है, तो इसके ऊपर चर्चा करूंगा दोस्तों। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी क्योंकि वीडियो की बनाने की प्रक्रिया किसी और के ऊपर जारी थी और इतने ज़्यादा कमेंट्स आए कि इसके ऊपर वीडियो बनाना पड़ा दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है AmitabhMishra और आज बात करने वाला हूं LaxmiOrganics की। देखिए, पहले समझते हैं कि रीज़न क्या है। आपको एक चीज़ समझाता हूँ, लक्ष्य जो पूरा का पूरा केमिकल सेक्टर है ये एक समय में गिरावट दिखा रहा था और प्लस उस समय का रीज़न क्या था। देखिए, जो क्रूड ऑयल है ना, ये पूरे के पूरे केमिकल सेक्टर में एक बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करता है। मोर देन 40 टू 50% आप कह सकते हैं रॉ मटेरियल का जो आप कह सकते हैं इनपुट कॉस्ट होता है, और कहीं-कहीं तो ये नंबर और भी ज़्यादा होता है। वहाँ पर क्रूड ऑयल का दाम जो रहता है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इनके इनपुट कॉस्ट में। और आपको पता होगा पिछले काफ़ी समय से ये इतनी ज़्यादा तेज़ी दिखाया, इतनी ज़्यादा आप कहते हैं क्रूड ऑयल में बढ़ोतरी देखने को मिली कि रॉ मटेरियल जो इनपुट कॉस्ट है ये बहुत गिरावट दिखाने लगे। प्लस LaxmiOrganics के साथ इससे ज़्यादा प्रॉब्लम ये हुई थी दोस्तों कि इसके जो जून क्वार्टर के नंबर आए वहां पर आपको थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली सेल्स के नंबर पे। इनपुट कॉस्ट तो काफ़ी हद तक ठीक था दोस्तों, बढ़ोतरी देखने को मिली थी, इवन मार्जिन भी इंप्रूव हुए थे LaxmiOrganics के क्वार्टर वन के नतीजों में, लेकिन जो क्रूड ऑयल में बढ़ती कीमत थी वो लगातार बढ़ती चली जा रही थी। बट उसके साथ साथ जो सप्लाई चेन के इश्यूज थे, आपको पता है रशिया यूक्रेन वॉर ने क्या हाल कर दिया है। और जब ये तमाम चीज़ों ही गिरावट हुई, मैंने केमिकल सेक्टर के ऊपर एक वीडियो बनाया था, मैंने कहा था कि ये समय है स्टॉक में Investment का। देखिए, जो Investment वर्ड होता है ना, ये उसी समय यूज किया जाता है या स्टॉक में Investment तब की जाती है जब सेक्टर क्राइसिस हो, जब सेक्टोरियल क्राइसिस चल रहा हो, वो पूरा का पूरा सेक्टर दबाव में चल रहा हो, वो समय होता है स्टॉक में निवेश करने का। और LaxmiOrganics दोस्तों 274 जो इसका 52 वीक लो है इसके आसपास का, आई थिंक 274 ही है, वो बहुत ही ज़्यादा बेहतर समय था दोस्तों स्टॉक में निवेश करने का, क्योंकि वो जब समय था तमाम नेगेटिव न्यूज़, चाहे आपके लिए सप्लाई चेन इश्यूज हैं, और आपको याद होगा LaxmiOrganics एक बार पिछले साल जब प्रॉब्लम हुई थी फ्लड के कारण, इनके जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं वहाँ पे पानी भर गया था, जिस कारण वहाँ पे भी एक स्टॉक में दबाव था। प्लस स्टॉक ने जो वहाँ से रिकवरी दिखानी शुरू की थी, स्टॉक काफ़ी समय तक कंसोलिडेट कर रहा था दोस्तों, और वो समय आपको मिला था एक्यूमुलेशन का। और आप देखिए केमिकल सेक्टर के साथ सबसे अच्छी प्रॉब्लम, सबसे एक इंपॉर्टेंट या पॉजिटिव चीज़ ये हुई कि जो पूरा विश्व है ना दोस्तों, चाइना प्लस स्ट्रैटेजी की ओर बढ़ रहा है। चाइना में जिस तरह से इकोनॉमिक टर्मोइल है, जहाँ तक पॉलिटिकल टर्मोइल चल रहा है, और जहाँ की उसकी इकोनॉमी इतनी कह सकते हैं आप शेकी दिख रही है, ऐसे में पूरा विश्व एक आप कह सकते हैं चाइना प्लस वन की पॉलिसी देख रहा है। इसके साथ साथ मैंने पहले भी चर्चा की है कि चाइना अपने कमा तमाम जो आप कह दीजिए जो केमिकल जो केमिकल फैक्ट्रीज हैं उसे उन्होंने जो एनवायरमेंटल इश्यूज के कारण बंद कर दिया है। जर्मनी में पूरे के पूरे जर्मनी में पावर क्राइसिस के कारण केमिकल सेक्टर घुटनों में आ गया है दोस्तों। वहाँ जो केमिकल मैन्युफैक्चर हुआ करते थे वहाँ वो चीज़ें लगभग बंद होती दिखाई दे रही हैं दोस्तों, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम है वहाँ पे। प्लस रशिया में बहुत अच्छा केमिकल सेक्टर तो है दोस्तों, लेकिन सैंक्शन के कारण वहाँ यूजेज नहीं हो पा रहा है। प्लस यूरिया, केमिकल सेक्टर, ये तमाम चीज़ें उसी तरह काम कर रही हैं दोस्तों। और LaxmiOrganics के फंडामेंटल में कहीं कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी दोस्तों, ना आज है। वेल डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो इनका, बहुत कई जगहों पे मार्केट लीडर के समान भी काम करते हैं। और आज ज़्यादा उस ओर नहीं जाएंगे कि कहाँ मार्केट है, ए आई एस आई जो भी इनकी चीज़ें जिनके लिए आप है उनमें आज ज़्यादा चर्चा मैं आपके साथ चर्चा नहीं करूँगा। मेनली ये है, आप देखिए छः से सात सितंबर में ह्यूज वॉल्यूम में ग्रोथ देखने को मिली थी। वॉल्यूम्स सत्ताईस लाख तक पहुंच गए थे छब्बीस, कह लीजिए छः सितंबर को, और वहां से तेजी बढ़ने की कोशिश की। और आज जब आप देखेंगे दोस्तों ये उसी बिल्डअप का नतीजा है। और इसके पास जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है वो है रुपीज फोर हंड्रेड का। देखिए कई लोग ये कह सकते हैं डंप एंड बम्प, आप कह सकते हैं डंप कर सकते हैं ऊपर बढ़ा करके, लेकिन मुझे लग रहा है दोस्तों जो फोर हंड्रेड का लेवल है ना LaxmiOrganics के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इमीडिएट रेजिस्टेंस भी यही है। और यदि ये रुपीज फोर हंड्रेड को तोड़ करके ऊपर क्लोजिंग बेस पे बैठ जाता है दोस्तों, मुझे लगता है एक बहुत बड़ी तेजी LaxmiOrganics का इंतजार कर रही है। लेकिन फोर हंड्रेड क्लोजिंग देकर के इसे एक दिन सस्टेन करना पड़ेगा और वॉल्यूम भी ठीक ठाक रहने चाहिए दोस्तों, ठीक। और निचले स्तरों पे थ्री हंड्रेड दोस्तों एक ह्यूज ह्यूज सपोर्ट है इसके लिए अब, क्योंकि आप देखिए जैसे इसने तीन सौ को तोड़ा, उसके बाद थ्री हंड्रेड थर्टी को उसने तोड़ा, वहां से एक रैली आनी शुरू हुई और आज तो देखिए एट परसेंट ज्यादा की तेजी है। मैं वो निवेशक जो निचले स्तरों पे इसको इन्वेस्टमेंट करे रखे हैं, मैं यही कहूँगा आपने एक बहुत अच्छी कंपनी एक बहुत शानदार समय में खरीद रखी है।
होल्ड करके रखें। लेकिन केमिकल सेक्टर जो स्टॉक्स होते हैं उनकी एक नेचर है दोस्तों, ये बड़े वॉलेटाइल होते हैं। और मैं हमेशा कहता हूं कि अगर केमिकल सेक्टर में निवेश कर रहे हैं तो वॉलेटिलिटी का ध्यान रखें, वॉलेटिलिटी से घबराएं नहीं, क्योंकि ये जो वॉलेटिलिटी है ना, यही मौका देती है आपको एक्यूमुलेशन का और आपको रिटर्न कमाने का। आज स्टॉक तेजी दिखा रहा है, वॉल्यूम बड़े शानदार हैं, बाजार में ज़बरदस्त सपोर्ट मिला हुआ है, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें भी काफ़ी पॉजिटिव काम कर रही हैं स्टॉक के लिए। स्टॉक इसीलिए बड़ी तेज़ी दिखा रहा है। और मैं फिर कहूँगा जो रुपीज़ फोर हंड्रेड है दोस्तों, ये वो लेवल है जहाँ पे हमें देखना चाहिए कि क्या LaxmiOrganics, देखिए आज नहीं तो आने वाले एक दो ट्रेडिंग सेशन के बाद ही क्या इसे तोड़ करके ऊपर क्लोज दे पाता है। और निचले स्तरों में दोस्तों देखिए साढ़े तीन सौ अब इमीडिएट सपोर्ट है दोस्तों, क्योंकि आपको पता होगा जो सपोर्ट रहता है वो जो इमीडिएट सपोर्ट रहता है वो रेजिस्टेंस बन जाता है, और जो अगर वो रेजिस्टेंस तोड़ के ऊपर चल जाता है स्टॉक तो वो फिर सपोर्ट का काम करने लगता है। तो वही काम हो रहा है LaxmiOrganics में। और आपको पता होगा, आप तमाम स्टॉक्स जाके देख लें, चाहे दीपक नाइट्राइट हो, चाहे आप कह लीजिए LaxmiOrganics हो, एल्काइल अमाइंस हो, तमाम स्टॉक बड़ी शानदार तेजी दिखा रहे हैं दोस्तों। और इसीलिए LaxmiOrganics में मैं एक, अगर आप चाहते हैं कि एक स्पेशल वीडियो लेके आऊँ एक कंप्लीट एनालिसिस का, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं बताऊंगा आपको कि LaxmiOrganics आने वाले समय में क्या चैलेंजेस फेस कर सकती है। क्योंकि कुछ चैलेंजेस LaxmiOrganics के लिए साफ-साफ है दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जब स्टॉक एकदम रनअप दिखाने लगता है, हम वो चैलेंजेस, हम वो प्रॉब्लम भूल जाते हैं, बल्कि वो समय होता है हमें जानने का कि क्या ये जो प्रॉब्लम्स है ये वापस आ सकते हैं। और मैं हमेशा कहता हूं कि जब स्टॉक बड़ी तेजी दिखाने लगे ना आठ दस परसेंट की लगातार, वो समय होता है सवाल पूछने का क्या हम प्रॉफिट बुक कर लें या at least partial profit book कर लें, ठीक है। और जब स्टॉक बड़ी गिरावट दिखाने लगे, वो समय होता है एक्यूमुलेशन का दोस्तों, वो समय बेचने का नहीं होता है। बशर्ते आपको स्टॉक के ऊपर फंडामेंटल भरोसा होना चाहिए, स्टॉक की जो, जो मैनेजमेंट है वो बहुत तगड़ी होनी चाहिए। और LaxmiOrganics में ऐसा कुछ भी नहीं दिखता दोस्तों मुझे। और लॉन्ग टर्म के लिए LaxmiOrganics it's a very good stock दोस्तों। तो यदि आपको मेरी बहुत छोटी सी एनालिसिस पसंद आई हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहे, अपना कीमती समय दिया, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।